इस कार्यक्रम को Joyce Meyer Ministries के मित्रों और भागीदारों द्वारा संभव बनाया गया है।
आपको ज्यादा धर्मी होने की जरूरत नहीं है। आप संसार में होकर भी सांसारिक नहीं हो सकते हैं। एक हद तक आप अविश्वासियों से दोस्ती बनाए रख सकते हैं। हम सभी अविश्वासियों से दूर नहीं रह सकते, वरना कौन उन्हें राज्य में लेकर आएगा। लेकिन आपको इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा कि आप उन पर प्रभाव डाल रहे हैं और वो आपको बिगाड़ नहीं रहे हैं। आप समझे? वहीं पर आपको बस आपको धोखे से इस कदर बचना है कि दुश्मन आपको अपनी तरह बिल्कुल भी ना बना दे। खैर, मैं हफ्ते में दो बार उसके साथ दारू पीने चला गया क्योंकि वो मुझे लेकर गया था। क्या ये ठीक है? मैं मदद करना चाहता हूं। मैं मैं चाहती हूं अगर शैतान आपके पीछे आने लगे तो आप ये याद रखें। और मैं आपको बता दूं, जब वो धोखा देने के लिए आपके पास आता है, आपको तैयार रहना पड़ेगा। सिर्फ कुछ चीजें रेखांकित करने से नहीं होगा, आपको जानकार रहना पड़ेगा। आपको जितना हो सके चर्च जाना चाहिए, पर सिर्फ अपने चर्च कैलेंडर पर चेक मार्क लगाने के लिए नहीं, पर सीखने के लिए और बढ़ने के लिए, और जो भी आप सुनेंगे आपको उसे करने के लिए तैयार रहना होगा। आमीन। रोमियो चौदह बारह, वैसे ग्यारह और बारह, क्योंकि लिखा है कि प्रभु कहता है, मेरे जीवन की सौगंध की हर एक घुटना मेरे सामने टिकेगा और हर एक जीभ परमेश्वर को अंगीकार करेगी। सो हम सो हम में से हर एक परमेश्वर को अपना अपना लेखा देगा। अपना अपना लेखा। <laughs> वू! परमेश्वर आपको किसी और के बारे में नहीं पूछेंगे, सिर्फ आपसे पूछेंगे आपके बारे में। तो चाहे वो जो कुछ भी करे, इसका मतलब ये नहीं कि आपको भी करना चाहिए। मुझे परवाह नहीं अगर आपके जान पहचान वाले हजार मसीही समझौता कर रहे हैं, मतलब ये नहीं कि आपको भी करना है। और समझौता करना मतलब इतने हद तक जाना कि आपको सही लगने लगे, बिल्कुल भी नहीं। हम्म। आकाश, ये थोड़ा मजाकिया होता, माफ करना, बस थोड़ा सा, बस थोड़ा सा। और जहां आपको लगता है ये सही है, परमेश्वर हमें मसीह के जरिए अपनी धार्मिकता देते हैं, लेकिन वो हमें धार्मिकता देते हैं ताकि हम संसार में जाकर वो करें जो बिल्कुल सही है। आमीन। एक पतरस एक सोलह, पवित्र बनो क्योंकि मैं पवित्र हूं। मैं चाहती हूं आप इसे देखिए, ये अच्छी चीज है, सिर्फ एक रात की बात है। मेरे नोट्स जो अधर्मी संसार में धर्मी कैसे रहना है, बस ये तय करके। और अब हम दूसरे पन्ने पर हैं। पता है, <laughs> परमेश्वर अपनी अच्छाई के जरिए इंसान से पश्चाताप कराना चाहते हैं। बाइबल में यही लिखा है, क्या तू उसकी कृपा और सहनशीलता और धीरज रूपी धन को तुच्छ जानता है कि परमेश्वर की कृपा तुझे मन फिराव को सिखाती है। लेकिन मैं सोचती हूं अगर वो उन्हें बुरी तरह डराना चाहते हैं जो वो करेंगे, और मैं उनकी मदद करूंगी अगर जरूरत पड़े तो। लोगों ने जो बोया है वही काटेंगे, और इसलिए मैं उनके लिए चिंतित हूं, इसलिए उन्हें बताना जरूरी है। टॉड, जूली, हमें उन्हें बताना होगा, उन्हें बताना जरूरी है, लोगों को बताना जरूरी है। वैसे कौन सी चीजें हमें धोखा दे सकती हैं? वैसे पैसा कर सकता है। मरकुस चार उन्नीस कहता है, और संसार की चिंता और धन का धोखा और वो वस्तुओं का लोभ उनमें समाकर वचन को दबा देता है और वो निष्फल रह जाता है। हमें अच्छी चीजें पसंद हैं, मुझे प्यारी चीजें पसंद है, मुझे अच्छी चीजें पसंद है, लेकिन वो धोखेबाज हो सकती हैं। आपको लगता होगा कि वो आपको खुश कर सकती है, पर ऐसा नहीं है। चीजों में आपको खुश करने की क्षमता नहीं है। परमेश्वर के साथ धर्मीय रहने से ही आप खुश हो सकते हैं। आमीन। जो कुछ भी आपको चाहिए वो लें और जितना हो सके बांट दें, क्योंकि दूसरों को मदद करने से खुशी ही मिलती है। पर मुझे नहीं लगता कि हमारे पास कुछ भी चीज अधिक मात्रा में होना चाहिए अगर हम उसे बांटने और साझा करने के लिए तैयार नहीं है। दूसरों के लिए आशीष बने। एक कहानी, मैं एक सी फूड कंपनी में काम करती थी और ये बहुत साल पहले की बात है। डेव और मैंने अब तक अपना पहला घर भी नहीं खरीदा था और मैंने काम करना शुरू किया ताकि हम घर खरीद सके और हमारे पास एक गाड़ी थी और मैं पास के इलाके में काम करती थी और वो स्टोलोइस के आसपास काम करते थे। मैं उसके साथ जाती थी, इसलिए मैं यही नौकरी करना चाहती थी और मैंने ठान लिया था कि मैं बारह सौ डॉलर अपने दांत के काम के लिए बचा कर रखूंगी, जो आज की तारीख में करीब पचास हज़ार डॉलर होंगे। और उन्होंने मेरे दांतों पर काम शुरू कर दिया था, जो अब बीच में ही छोड़ देना था और ये ठीक नहीं था। और मैं वहाँ की मुनीम थी और किसी ने ज़्यादा पैसे भर दिए थे। उन्होंने दो बार भुगतान किया था और महीने के अंत में मैं हमेशा इनवॉइस चेक करता था मेरे भेजने से पहले, और उसने वो वाली इनवॉइस मेरे पास लेकर दी और मुझे उसे क्रेडिट के बदले में खाते को डेबिट करना था ताकि उन्हें पता न चले कि हमें उन्हें पैसे देने, जिसका मतलब ये था कि वो उनसे पैसे चुरा ले और इसके लिए मैं उनकी मदद करूं। उस वक्त मैं काफ़ी नादान थी, मेरा मतलब मैं एक नौ सीखिया थी और वचन के बारे में इतना नहीं जानती थी, लेकिन मुझे इतना पता था कि ये गलत है। <laughs> कितने लोग समझते हैं कि कभी-कभी जितना ज़्यादा हम बेवकूफ़ बनने का दिखावा करते हैं हम उतने होते नहीं हैं। मुझे पता था यह गलत है, मुझे एक प्रवचन की ज़रूरत नहीं थी। मैं नहीं चाहती थी एक स्वर्गदूत मेरे सामने आकर कहे, मुझे स्वीकृति की ज़रूरत नहीं थी। मुझे पता था यह गलत है। खैर, मैं इतनी डर गई थी कि अगर मैं उसे बता दूं कि मैं ये नहीं कर सकती क्योंकि मैं मसीह हूं, मेरी नौकरी जा सकती थी। तो पूरे दिन मैंने इंतज़ार किया और मैं घर गई और रात भर करवटें लेती रही। मैं ये नौकरी खोना नहीं चाहती थी, मुझे अच्छे पैसे मिल रहे थे, काफ़ी अच्छे पैसे। दांतों का काम करवाना था, दो गाड़ी नहीं थी, पता है मेरी मजबूरी थी। यहाँ कौन है जो <laughs> मेरी बात से सहमत है? ठीक है। और फिर आखिर में मैंने सोचा मुझे परमेश्वर की बात माननी पड़ेगी। पता है परमेश्वर की आज्ञा न मानने से बुरी बात और कोई नहीं हो सकती। और फिर अगली सुबह मैं काम पर काफ़ी जल्दी पहुंची क्योंकि वो भी वहीं था और मैं उसके ऑफिस गई और मैं कांप रही थी। और मैंने कहा मैं बस आपको ये बताना चाहती थी मैं इस खाते को डेबिट नहीं कर सकती, मैं एक मसीह हूँ और मेरा मानना है कि ऐसा करना गलत होगा, ऐसा लगेगा हम उनके पैसे चुरा रहे हैं, जिसका मतलब था मैं उसे एक चोर बुला रही थी।
और मैं अपनी नौकरी नहीं गंवाना चाहती हूँ, उम्मीद है आप गुस्सा न हो, पर मैं नहीं कर सकती। और उसने कहा, खैर तुम अब यहाँ से जाओ और अपना काम करो। तो मैं अपने डेस्क पर गई और काम करने लगी लगातार दिन भर। मैं उम्मीद कर रही थी वो आएगा और मुझे वापस न आने के लिए कहेगा, पर दिन के अंत में वो बाहर आया और मेरी डेस्क पर एक स्टेटमेंट रखा और कहा कि सुनो, उन्हें एक चेक भेजो। अब ठीक है, मैं आपको कुछ बताने वाली हूँ और आप मुझ पर यकीन कर सकते हैं और नहीं भी, लेकिन अगर 40 साल पहले मैंने ऐसा नहीं किया होता तो मुझे यकीन है आज रात मैं यहाँ आपको वो कहानी नहीं सुना रही होती। देखिए, हमारे इस छोटे से सफर में परमेश्वर हमें कई कई परीक्षाएं देते हैं और आज से 5 साल बाद या शायद 10 साल बाद या शायद 2 साल बाद या 20 साल बाद या आप होंगे, ये उन पर निर्भर करेगा जो आपने उस वक्त किया था। यकीन मानो मैं जो आपसे कह रही हूँ वो आपने पहले कभी नहीं सुना होगा। आमीन। और हाँ, परमेश्वर पाप को माफ करते, पर पाप के परिणाम हैं। हम ये सुनना पसंद नहीं करते हैं। मेरा मतलब, एक आदमी खून कर सकता है और उसे माफी मिल सकती है, लेकिन वो फिर भी जेल जा सकता है। पाप के परिणाम हैं। अब ऐसा कई बार होता है कि परमेश्वर अपनी दया से उन परिणामों से हमें बचाते हैं, लेकिन हमेशा बिल्कुल नहीं। एक और कहानी, एक और चीज जो बहका सकती है वो है विवाद करना। पता है विवाद क्या होता है? जब परमेश्वर कुछ कहते हैं और हम विवाद करते हैं, ये परमेश्वर नहीं हो सकते, क्योंकि एक और कहानी, शायद टीवी पर आपने मुझे इसे कहते सुना होगा, लेकिन मेरे लिए ये कहना जरूरी होगा कि हम कितना दिखावा करते हैं। मेरा मतलब यहाँ तक कि हम जैसे मसीही भी ऐसा करते हैं। मैंने एक ड्रेस खरीदी लाल रंग की, मुझे बहुत पसंद थी, मैं उसे ख़रीदी। ये मेरे लिए एक साइज़ बड़ी थी, लेकिन पता है जिस तरह से उसे बनाया गया था उससे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ रहा था, क्योंकि कंधे से वो थोड़ा नीचे था और लंबा था और साथ में एक बेल्ट भी थी, तो उन्होंने उसके ऊपर एक साफ प्लास्टिक का थैला रखा था। साथ में मैंने कुछ लाल और चांदी के झुमके भी ख़रीदे जो उसके साथ काउंटर पर रखे थे और उनसे मैच हो रहे थे, और मैं उसे लेकर घर गई, अलमारी में रख दिया। पता नहीं क्यों जब भी मैं उस ड्रेस को पहनने जाती थी मैं सोचती थी नहीं अभी नहीं। और फिर एक दिन मैं अपनी अलमारी में एक लड़की के लिए प्रार्थना कर रही थी, स्वयं सेवक है, स्वयं सेवा करती थी हमारी मीटिंग्स में। उस समय उसका नाम था रूथ हैन। हे परमेश्वर, रूथ हैन के लिए शुक्रिया परमेश्वर। जब आप अलमारी में होते हो तो परमेश्वर से कभी मत पूछना, ये बस एक फैशन सलाह है। परमेश्वर से कभी मत पूछना कि मैं उस दूसरी औरत के लिए क्या कर सकती हूँ। समझ गई? और तुरंत ही मैंने सुना, उसे वो लाल ड्रेस दे दो। अब ये बहुत ही जल्दी होता है, मेरा मतलब शायद ये एक मिनट के अंदर हो गया। और मैंने सोचा ये परमेश्वर नहीं हो सकते, ये नहीं हो सकते क्योंकि वो ड्रेस नहीं है, मैंने उसे अब तक पहना भी नहीं है, ये नहीं हो सकते। और पता है उतनी ही जल्दी मैं उस लाल ड्रेस के बारे में भूल गई, रूथ एन के बारे में भूल गई, सीधे उस मीटिंग में गई जहां रूथ एन स्वयं सेवा कर रही थी और प्रार्थना की कि परमेश्वर उसे आशीष दे। अरे भाई, आप तो आत्मिकता से भरे हो ना। हम हमेशा आशीष देते हैं, तुम्हें आशीष मिले, तुम्हें आशीष मिले। खैर क्या हो अगर परमेश्वर चाहते कि आप किसी को आशीष दें, समझे कि नहीं? परमेश्वर ने मुझसे कहा, ये शायद दो या तीन साल पहले की बात है, उन्होंने कहा मुझसे लोगों के लिए चीजें करने के लिए पूछना बंद करो जो तुम आसानी से कर सकती हो। देखिए, हमें तब तक देते रहना पसंद है जब तक हमें कुछ ऐसा न देना पड़े जो हमें पसंद हो। लेकिन वो नई लाल ड्रेस तो मैं उसके बारे में भूल गई। एक महीने बाद मैं।
फिर से अलमारी के पास थी। परमेश्वर बहुत ही निरंतर है। मैं फिर से अलमारी में हूँ, रूथ एन के लिए प्रार्थना कर रही हूँ। हे परमेश्वर, रूथ एन को आशीष देने के लिए कर सकती हूँ। बड़ी गलती, मेरी नज़र उस लाल ड्रेस पर गई, तो मैंने सोचा शायद मुझे उसे वो लाल ड्रेस दे देनी चाहिए। मैंने परमेश्वर से पूछा, ये बेवकूफ़ी थी, पर मैंने परमेश्वर से पूछा, पर मेरे पास वो प्यारे लाल और चांदी के झुमके हैं जो उससे मैच करते हैं। और उन्होंने कहा, मैं सोच रहा था तुम वो झुमके रख सकती थी, लेकिन अगर कोई परेशानी है तो वो भी दे दो। हाँ, एक छोटी सी चीज पर इससे मेरे भविष्य पर असर पड़ा। पता है, जब हम वो करते हैं जो परमेश्वर हमसे करने को कहते हैं, भविष्य की आशीषें हमारी जिंदगी में आ जाती हैं। और जब हम नहीं करते, इसका ये मतलब नहीं मैं उस ड्रेस को नहीं देकर भी स्वर्ग जा सकती थी। मैं उस इनवॉइस पर जीरो बैलेंस दिखाकर भी स्वर्ग में जा सकती थी। हमें उद्धार उन चीज़ों से नहीं मिलता जो हम करते हैं या नहीं करते, लेकिन मैं आपको बता दूं, परमेश्वर को फर्क पड़ता है और इसी से हमारी जिंदगी में जो अभिषेक है उस पर भी पड़ता है। और हमारी जिंदगी में वो अभिषेक बहुत ही ज़रूरी है। हम उसकी रक्षा करना चाहते हैं क्योंकि ये परमेश्वर का सामर्थ्य है जो आपसे गुजरकर दूसरों के लिए आशीष बनकर बाहर आता है। और इसके बारे में हमें ज़्यादा से ज़्यादा सुनना चाहिए अभिषेक के बारे में और कैसे हमें उसकी रक्षा करनी चाहिए, कैसे सम्मान करना चाहिए और उसे रखना है। आमीन। पता है, हमने अपने सहभागियों के लिए एक प्रोग्राम रखा था। हमारे दस सहभागी थे, हमारे प्यारे सहभागी जो हमारी सेवकाई की मदद करते हैं, और हम बात कर रहे थे कि देने में कितना मज़ा आता है। और उसमें से एक आदमी ने कहा, मैं आभारी हूँ कि मुझे देना सिखाया गया। और देखिए, मैं उस ज़माने की हूँ जब एक पादरी को देने के बारे में 20 मिनट का प्रचार करने पर पैसे आ, मिलते थे, लेकिन आज अगर आप ऐसा करेंगे तो लोग गुस्सा हो जाएंगे और सोचेंगे कि आप भी उन प्रचारकों की तरह हैं जो पैसे ऐंठना चाहते हैं। पर हमें देने के बारे में सीखना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है, देने के बारे में सीखना।
यीशु ने स्वर्ग और नर्क से ज्यादा पैसों के बारे में बात की। क्या आपको पता था? अपने आत्मिक नेताओं पर गुस्सा मत होना अगर आपको उन चीजों के बारे में सिखाते हैं जो बाइबल में है, क्योंकि शायद आपको ऐसा नहीं करना है। तो रूथ एन को लाल ड्रेस मिली और वो हमारे साथ फुल टाइम काम करने लगी और उसने काफी समय तक पहना और आखिर में मुझे वापस दे दिया। और काश आप मुझे उस ड्रेस को पहने हुए देख सकते थे, अभी भी फिट बैठती है। और सच कहूं तो वो सबसे अजीब ड्रेस है। समझ में नहीं आ रहा कि मैंने वो ड्रेस क्यों खरीदी। खैर वैसे भी अब वैसा ड्रेस कोई नहीं पहनता। अब आपको पता है बुरा लगता है, हम सबकी अपनी अपनी कहानियां हैं। लेकिन यीशु दृष्टांत सुनाते थे, वो दूसरे लोगों के बारे में कहानियां सुनाते थे। मुझे मेरे और डेव के अलावा कुछ सूझता ही नहीं। मैंने डेव से कहा अगर मेरी तुमसे शादी नहीं होती तो पता नहीं मैं प्रचार में क्या करती, क्योंकि मैं हमेशा उनकी कहानियां सुनाती हूँ। हालाँकि आजकल वो काफ़ी अच्छे से पेश आ रहे हैं। तो आज डेव के बारे में कोई कहानी नहीं, माफ करना। मैंने उनसे कहा कि तुम्हें थोड़ा बहुत नाटक करना पड़ेगा। याकूब एक बाईस, परंतु वचन पर चलने वाले बनो और केवल सुनने वाले ही नहीं जो अपने आप को धोखा देते हैं। या आपने ये देखा, मैंने भी ऐसा ही किया, मैंने विवाद करके खुद को धोखा दिया कि परमेश्वर नहीं चाहेंगे कि मैं वो ड्रेस दे दूं क्योंकि वो नई है। किसी ने ऐसा पहले कभी किया है? क्या किसी ने भी पहले इस तरह की हरकत की है जो मैंने इस ड्रेस के साथ की थी? आप में से किसी ने किया है तो बताइए। ओ, तुम पांचों ने किया, बढ़िया। देखिए समस्या ये है, हम ऐसा करते हैं और कई बार हमें पता ही नहीं होता कि हम कर रहे हैं। मेरा मतलब कोई नहीं कहता खैर मैं परमेश्वर की आज्ञा नहीं मानूंगा, मैं ऐसा नहीं करूंगा, मैं बस, मुझे पता है परमेश्वर ने ऐसा कहा, लेकिन फिर भी मैं उनकी आज्ञा का उल्लंघन करूंगा। हम ऐसा नहीं बोलते, हम बहाने बनाने लगते हैं। वैसे सच तुम्हें आजाद करेगा। कुछ तथ्य होते हैं और कुछ सच।
और ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो तथ्य हैं। ये सच है कि मेरे पिता ने मेरा यौन शोषण किया। ये सच है कि मेरी माँ ने इसके बारे में कुछ नहीं किया क्योंकि वो कमज़ोर और डरपोक थी। और ये सच है कि ये सब काफ़ी समय तक चलता रहा और इससे मेरा हाल बुरा हो गया था और मुझे कई सारी समस्याएँ थी, लेकिन मुझसे धोखा हुआ। मुझे नहीं पता था कि मैं परेशान हूँ। मुझे लगा सब गलत है। उस ज़माने में ग्रोसरी स्टोर में टोकरी हुआ करती थी जहाँ मैं ख़रीदारी करती थी जब मेरे बच्चे बहुत छोटे थे। अब वो टोकरी नहीं रखते हैं, पर उसमें दबे हुए कैंस होते थे और बिना लेबल के कैंस भी, और दस रुपए में आप कोई भी कैन खरीद सकते थे। खैर, फिर अगर आपको वो वाले मिलते जो दबे हुए रहते, आप वो वाली लेने की कोशिश करते जो कम दबी हो, और अगर आपको बिना लेबल वाले मिलते, मुझे याद है मैं ये उम्मीद करती थी कि मुझे सेब या संतरा या ऐसा ही कुछ मिले जो हम खा सके। कभी-कभी मुझे ठीक-ठाक मिलता, लेकिन कभी-कभी मुझे कुत्ते का खाना मिलता था। पता है, लोग भी ऐसे ही हैं। <laughs> हम भी दबे होते हैं और हम उन्हें चुनने की कोशिश करते हैं जो कम दबे हुए हों। और ज़्यादातर लोगों में लेबल नहीं होता है, लेकिन आपको पता नहीं चलता आपको कौन सा वाला मिलेगा। और डेव, जाहिर है उन्हें पता नहीं था उन्हें क्या मिलने वाला था। बेचारे उन्होंने किसी के लिए प्रार्थना की जिसे मदद की ज़रूरत थी, और उनकी प्रार्थना सुन ली गई। हम पांच बार मिले और उन्होंने शादी का प्रस्ताव रखा। मैं हमेशा उनसे कहती थी, आपको जल्द से जल्द मुझसे शादी करनी पड़ेगी क्योंकि मेरे अच्छे बनने का बर्ताव ज्यादा देर तक नहीं टिकने वाला। इसका अंजाम बहुत बुरा होने वाला था। और परमेश्वर ने मेरे लिए बहुत कुछ किया है और ये इतना मुश्किल रहा है, साथ ही बढ़िया भी। सच ये है कि मेरे साथ वो सारी बुरी चीजें हुई और मैंने शैतानों के झूठों पर यकीन किया। मुझे धोखा दिया गया। मुझे यकीन था मैं कभी नहीं ठीक हो पाऊंगी, कि मेरी जिंदगी नर्क ही रहने वाली है, लेकिन मुझे सच्चाई का पता चल गया कि Yesu मुझे सिर पर की राख दूर करके सुंदर पगड़ी बांध दूं, उनका विलाप दूर करके हर्ष का तेल लगाऊं, उनकी उदासी हटकर यश का ओढ़ना उड़ाऊं कि वो मुझे बदलेंगे और मेरा इस्तेमाल करेंगे, और जो दर्द मैंने बचपन में सहा उसका इस्तेमाल चोट खाए हुए लोगों के लिए करेंगे। रोमियो आठ अट्ठाईस, क्योंकि उनके लिए सब बातें मिलकर भलाई को ही उत्पन्न करती हैं। क्या आपने सुना? अर्थात उन्हीं के लिए जो उसकी इच्छा के अनुसार बुलाए गए हैं। शैतान ने अतीत में आपके साथ जो भी किया है, आप उसे इस्तेमाल करके उसके खिलाफ इस्तेमाल कर सकते हैं। समय आ गया कि हम थोड़ा ऊपर बढ़ने लगे, थोड़ा ऊपर बढ़ने लगे। क्या आज रात किसी ने फैसला किया है कि वो थोड़ा ऊपर बढ़ेंगे? थोड़ा सा ऊपर। आमीन।
इस कार्यक्रम को Joyce Meyer Ministries के मित्रों और भागीदारों द्वारा संभव बनाया गया है।